श्रवन भक्त की गाठा क्या ये है संतों की वानी मात पिता के चरनों पे नयौ छावर की जिन्दगानी श्रवन भक्त की गाठा क्या ये है संतों की वानी मात पिता के चरनों पे नयौ छावर की जिन्दगानी We have always heard the story of Shravan Kumar who sacrificed his life in the service of his parents. पूत्र हीन थे रिशी शांतवन पूर्वश्रेष्ट गन बोले संतों की सेवा में अपने आस के तार पिरोले सेवा से बर्डान मिला खुशियों से मन्वा दोले आखे खो कर बेता पाया श्रवन भक्त साग्यानी मात पिता के चरनों पे नयौ छावर की जिन्दगानी रिशी शांतवन and his wife did not have any children so they served the saints and sages in the hope of getting a child in due course a baby boy was burned and they named him Shravan Kumar but unfortunately they both became blind अंग ही नठे मात पिता और पत्नी ठी तकरार सब कुछ सहता बिनती करता प्रभू से श्रवन कुमार मात पिता को आखे दे दो सुन लो मेरी पुकार सुन लो मेरी पुकार प्रभू जी सुन लो मेरी पुकार सुन कर करन पुकार प्रभू ने भक्त की पीरा जानी मात पिता के चरनों पे नयौ छावर की दिन्दगानी Shravan grew up and got married but his wife would always complain about his parents Shravan would pray to God to make his parents see again and God heard his prayers आदेश मिला तीरत करवादे नहीं न मिले फिर उनको तीरत करने चला भी ठाके कावरिया में उनको तीरत सब करवाके अपने लोट रहा था घर को सर्जो नदी किनारे मांगा मात पिताने पानी मात पिता के चरनों पे नचावर की जिंदकानी Shravan was advised to take his parents on a pilgrimage to the Himalayas where they can be cured with herbal medicines so Shravan fetched his parents in a cowal as he was returning home his parents asked for some water from the Sarju river nearby पानी लाने चले Shravan आवाज ने धोका खाया जुही दुबोया नदी में लोटा तीर कही से आया हीरन की बदले दसरत जी ने Shravan का खून बहाया Shravan का खून बहाया प्रभूजी Shravan का खून बहाया कापव थे जब आकर देखा कर पुरहा इक प्राणी मात पिता के चरनों पे नवचावर की जिंद गानी Shravan left for the water As soon as he dipped the Lotha in the river The sound emitted was heard by King Dasrat And he, thinking it to be a deer Shot his arrow which struck Shravan Dasrat went to collect the deer But instead saw Shravan struggling with life लेक विधी को किसने बदला क्यू राजन पच्छताए भूल मनुज से होती आई काहे नीर बहाए मात पिता है प्यासी मेरे पानी को न पिलाए आशिश तुहे मैं दूंगा राजन गरप पुचादो पानी मात पिता के चरनों पे नयो चावर की जिंदगानी Shravan said, Why worry, O King? Nobody can change what's in my destiny Humans are likely to make mistakes My parents are nearby and they are thirsty Please take this water to my blind parents इधर चले राजा जल भर के श्रवन ने छोरी खाया आहत सुन राजा की समझे बेता जल भर लाया चुप है क्यों तू आज लाज ले बरी देर से आया बरी देर से आया प्रभू जी बरी देर से आया क्या बोले क्या ना बोले पर बात परी बतलानी मात पिता के चर्नों पे नयौ चावर की जिंदगानी चृफ तू आजब लेँ While Dasrat left with the water Shrawan took his last breath On hearing footsteps approaching Shrawan's parents thought that their son was returning with the water Why are you so quiet? Why did you take so long, son? Dasrat explained what had happened शीत का रुठी दोनों की सुनकर कापे धर्ती अंबर पंकहीन पंची से तरपे कापे क्रोध से थर्थर कहा हमारा श्रवन लादला जल्दी चल तूले कर जल्दी चल तूले कर प्रभुजी चल्दी चल तूले कर छीनली क्यू अंधे की लाथी बोल बोल अग्यानी मात पिता के चर्नों पे नवचावर की जिंदगानी श्रवन's parents cried loudly and bitterly and were fluttering like two birds whose wings were cut off Where's our dear son? Take us to him quickly Why did you take away the support of our old age? they ask गले लगा के श्रवन की काया करने लगे विलाप मरोगे बेता बेता करके दिया राजन को स्राफ सोच रहे दशरत जी मन में कैसे जागे पाफ जोर गई दुनिया को दोनों बन गई अमर कहानी मात पिता के चर्नों पे नवचावर की जिंदगानी श्रवन भक्त की गाथा क्या ये है संतो की बानी मात पिता के चर्नों पे नवचावर की जिंदगानी Westminster, then took them to Shravam They embraced his lifeless body and said tothe Sheirate when you are about to die you also will shout for your son just as we are doing now Desandy then thought about the course of events leading to this sin Shravam's parents then gave up their lives and this beautiful story of sacrifice of a dutiful son towards towards his parents, was left for us all to learn from. जिन्देकान